हेलो दोस्तों, तो जय हिंद आप सभी को और Adda247 में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि यार अभी क्या है, जो लोग भी cgl 23 के लिए तैयारी कर रहे हैं, सारी डेट्स मतलब आपको प्री की डेट्स पता है, नोटिफिकेशन आ चुका है, वैकेंसी पता है, तो अभी सारे इंतजार आपके ख़त्म हुए। टाइम है अभी पढ़ाई का। तो पढ़ाई के लिए ज़रूरी चीज़ क्या है कि यार एक स्ट्रैटेजी पता हो, एक प्लानिंग पता हो, जिसके बेसिस पे हम अपनी तैयारी कर पाएँ। और जब एक प्लान होता है तो चीज़ें आसान होती हैं, मतलब हमें क्या करना है अगर ये मुझे पता हो तो उसके होने की मतलब जो संभावना है वो भी बढ़ जाती है। अभी अगर मोटा मोटा देखा जाए डेट आने के हिसाब से तो आपके पास है 100 दिन। 100 दिन का मतलब ये है कि अभी आपको मतलब 100 दिन में वो बेहतर से बेहतर चीज़ें क्या कर सके जिससे आपको एक अच्छा रिजल्ट मिले। इस वीडियो को अगर आप पूरा देखेंगे तो मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ आपको क्लैरिटी मिलेगी, क्योंकि आप देखिए आपको कोई भी अगर कुछ भी, मैं ये चीज़ बताना चाहूँगा कि कोई भी अगर आपको कुछ ऐसा फिक्स प्लान बता रहा है तो उससे आप दूर रहिए। हर आदमी की, हर मतलब एस्पिरेंट की अपनी एक अलग वीकनेस है, अपनी स्ट्रेंथ है, उसी के अकॉर्डिंग कुछ मैं जनरल चीज़ें बताऊंगा जिनको आपको देखना है, अपने प्लान में एग्जीक्यूट करना है, मतलब उसको शामिल करना है और देखना है उसी हिसाब से आपकी क्या प्लानिंग रहेगी फॉर मतलब प्रीलिम्स, मेंस, सब मैं आपको समझाऊंगा इस वीडियो में। सबसे पहले बात करते हैं कि टाइमलाइन आप देखो, आपकी डेट्स हैं 14 से 27 जुलाई। 14 से 27 जुलाई आपका प्री शेड्यूल है, तो मैं कहूँगा कि 15 दिन आपका जुलाई में है और इधर टोटल मिला के 100 दिन है आपके पास। तो उन 100 दिन में आपके पास ये जो महीने हैं, 3 महीने हैं, इस 3 महीने में आपकी ये टाइम लाइन है। मैं टाइम लाइन इसलिए बोलता हूँ कि हमें देखना होता है कि इस टाइम में हम क्या करने वाले हैं, इस प्रीलिम्स से पहले पहले हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, क्या छोड़ने वाले हैं, वो सारी चीज़ें आप इस वीडियो में समझेंगे। तो एक सबसे पहली चीज़ क्वेश्चन आता है सबसे पहले कि इसका बेसिस क्या होना चाहिए, मतलब प्लानिंग का बेसिस क्या हो। तो मेरा ऐसा मानना है कि आप सभी लोग जो तैयारी कर रहे हो तो सबसे पहली ज़रूरी चीज़ है वो मॉक। मतलब मॉक एक ऐसी चीज़ है, मॉक आप दोगे तो मॉक से पता चलेगा कि हमारा लेवल क्या है। तो मेरा पहला सबसे पहली एडवाइस यही है कि आप मॉक दो, क्योंकि मॉक जब आप दोगे तो आपको ये देखना है कि 200 में से आप कितने मार्क्स कर पा रहे हो। मैं ऐसा मानता हूँ कि कुछ लोग ऐसे होंगे जो 80 से 90 मार्क्स कर रहे होंगे, कुछ लोग होंगे जो 120 या 130 मार्क्स कर रहे होंगे, और कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनके 150 प्लस मार्क्स भी आ रहे होंगे। तो वो आपको देखना है कि वेयर आर यू लाइंग। अब अगर आप बहुत सारे लोग हैं जिनके ये कैटेगरी में हैं, मतलब 120 से 150 के बीच में हैं, तो आप लोग पहली बात तो मेंस के लिए सोचना शुरू करो, क्योंकि मेंस और प्री का अभी क्या है, सिलेबस सेम है। जब सिलेबस सेम होता है तो हमें क्या होता है कि जब मेंस के लिए भी आप पढ़ोगे तो प्री का स्कोर ये बढ़ेगा।
तो अभी से मैं आपको बताऊंगा अभी कि मेंस के लिए हमें सोचना शुरू करना है। टाइपिंग है, कंप्यूटर है, और अब तो ऐसा है कि टाइपिंग कंप्यूटर के बिना कुछ भी आपको सिलेक्शन मतलब कोई भी पोस्ट मिलने वाली नहीं है। तो अभी से सोचना है जो लोग अच्छा स्कोर कर रहे हैं। बात मेन करेंगे इन लोगों की जिनके स्कोर मतलब 80 90 या इससे भी कम है। इस रेंज में अगर आप हो तो आपको अभी कुछ चीज़ें बहुत मतलब सोच समझ के चलना है। सबसे पहली चीज़ आप ये सोचिए कि मॉक कैसे होता है। मॉक मतलब ऐसा नहीं कि मॉक, बहुत लोगों को मॉक देना नहीं आता है। मॉक का मतलब यही है, तीन टाइप के मॉक होते हैं। एक होता है फुल लेंथ मॉक, आप देते होगे, सेक्शनल मॉक और चैप्टर वाइज और topic wise mock. Full length mock का मतलब होता है कि जब आप ओवरऑल अपनी परफॉर्मेंस जानना चाहते हो, ओवरऑल परफॉर्मेंस जानना चाहते हो या ऑल इंडिया रैंक जानना चाहते हो, तब ऐसे मॉक देते हैं। और ये पेपर के टाइम बहुत मतलब देने चाहिए, सभी को देने चाहिए और बहुत यूजफुल साबित होते हैं। लेकिन जब प्रैक्टिस की बात आती है, सेक्शनल मॉक का यूज हम करते हैं, जैसे हमारा पर्टिकुलर बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो ये 80-90 मार्क्स कर रहे हैं, शायद इनका एक सेक्शन बहुत वीक हो, मतलब हो सकता है इंग्लिश में किसी के 10 मार्क्स ही आ रहे हो, बाकी सेक्शन सही है। तो उस कंडीशन में आपको इंग्लिश में टाइम देना है, क्योंकि अभी 3-4 महीने हैं, अभी हम चाहें तो कुछ भी पॉसिबल है, ठीक है। ऐसा नहीं है बहुत बड़ा कोई एग्जाम नहीं है। अभी अगर आप कोई भी जैसे सेक्शन है वो कमज़ोर है, उस पर टाइम दोगे। अब टाइम कैसे दोगे? सेक्शनल मॉक जो है, मतलब जो भी अभी तक क्वेश्चन आए हैं इंग्लिश में, प्रीवियस ईयर जो प्री हुआ है, मेंस हुआ है, उन सभी के सेक्शनल मॉक दो। उससे क्या होगा, आपका वो सेक्शन अपने आप क्या होगा, स्ट्रांग हो जाएगा और ओवरऑल मार्क्स तो अपने आप फिर इंक्रीज ही होगा। तो और चैप्टर वाइज मॉक का क्या रोल है? चैप्टर वाइज मॉक आपका टॉपिक वाइज मॉक जब हम पढ़ते हैं, मान लो हम जीएस तैयार कर रहे हैं, तो जैसे मान लो हमने मिडिवल हिस्ट्री पढ़ी, तो अगर मिडिवल हिस्ट्री के उसी टाइम आप 10 से 15 क्वेश्चन कर ले रहे हो तो उससे बेस्ट कुछ नहीं है, क्योंकि वो आपको तुरंत के तुरंत प्रैक्टिस करवाते जा रहा है, ठीक है। तो ये डिफरेंस समझना है, कब हमें कौन सा मॉक देना है, ये सब बहुत ज़रूरी है। अब मेन कंपोनेंट की बात करते हैं कि अब तैयारी करी कैसी जाए। देखो तीन, मैं मानता हूँ तीन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं किसी भी तैयारी में, कोई भी एग्ज़ाम हो, चाहे cgl हो, एसएससी हो, मतलब बैंकिंग हो, कोई भी एग्ज़ाम हो, सबसे पहला हमारा काम होता है कि हम सिलेबस को कंप्लीट करें। एक बार सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा तो अपने आप, क्योंकि सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है इसी में, बहुत लोग एक्स्ट्रा चीज़ें पढ़ते हैं सिलेबस में। सिलेबस अगर किसी का एक बार तैयार हो गया अच्छे से, तो उसके बाद बचता है केवल पीवाईक्यू और रिवीजन प्रैक्टिस। ये आप कर लोगे तो आप एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हो और एग्ज़ाम आराम से क्रैक कर लोगे। दिक्कत क्या आती है कि सिलेबस किया कैसे जाए, मतलब फिर तो उसका सोर्स भी पीवाईक्यू रखो। पीवाईक्यू मतलब एक ऐसी चीज़ है जिससे आपकी रेलेवेंसी जो है वो हमेशा मेंटेन रहती है।
मतलब कभी भी आप कोई भी चीज़ पढ़नी, सबसे पहले हमारा काम यही होता है कि हम देखें कि एसएससी ने कितना पूछा है, कितना टफ पूछा है। जैसे अभी पैटर्न चेंज है तो हम मैथ देख रहे हैं कि मैथ आसान है, या फिर प्री में भी हम देख रहे हैं कि मैथ आसान ही आ रही है, तो मैथ फिर उस लेवल की पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। Rather than utilize your time on some other sections, ठीक है, मैथ का टाइम अभी हमें ज़्यादा नहीं देना है। ये बात हमें तभी पता चलती है जब हम पीवाईक्यू देखते हैं। तो प्रीवियस ईयर आपको देखना है, जैसे मान लो हमें इंग्लिश करनी है तो हमारा पहला टारगेट होगा कि जैसे इंग्लिश की वोकेबलरी हमें करनी है तो उसके लिए हम सबसे पहले देखेंगे प्रीवियस ईयर में कितनी वोकैब आई है, चाहे सिनोनिम हो, एंटोनिम हो, वन वर्ड हो, कुछ भी हो। हम पहले देखेंगे अभी तक एसएससी ने क्या क्या पूछा है, फिर अपने जो भी प्रीवियस ईयर कोई भी बुक हो, पीडीएफ हो, आप उससे एक बार कर लेंगे तो सिलेबस अपने आप हो जाएगा। सिलेबस करने का बेस्ट तरीका है पीवाईक्यू। अब उसके बाद आती रिवीजन और प्रैक्टिस की, कि रिवीजन और प्रैक्टिस फिर कैसे करें। तो ये पहली बात तो बिगिनर के लिए नहीं है। अगर आप तैयारी अभी शुरू किए हैं तो आप एक चीज़ समझिए कि तैयारी शुरू करने में आपको ये कोई काम नहीं आएगा, क्योंकि अभी आपका मेन फोकस होना चाहिए। जिन लोगों के मार्क्स कम है मैं उनको खास कर बताना चाहता हूँ कि आपका मेन फोकस होना चाहिए अभी सिलेबस कंप्लीट करने में, क्योंकि शायद हो सकता है आपका तेईस ना हो पर चौबीस ज़रूर हो जाएगा। और जब आप सही पैटर्न फॉलो करोगे, मतलब पैटर्न यही है कि सबसे पहले सिलेबस किया जाए, पीवाईक्यू, और फिर उसके बाद रिवीजन और प्रैक्टिस पे पहुंचे। तो एक बार आपका ये पैटर्न अगर चलेगा तो तेईस में भी शायद सिलेक्शन ले लो और चौबीस भी श्योर हो जाएगा, ठीक है। तो तरीका यही है। अब बात करते हैं रिवीजन कहाँ से किया जाए। तो रिवीजन और प्रैक्टिस का सबसे अच्छा तरीका है मॉक। और आपको जो प्रैक्टिस करनी है वो लिख के करनी है, मतलब लिख के करने का मतलब कोई सब्सटीट्यूट नहीं है, ये सबसे बेस्ट वे है। लिख के करने से होता क्या है, जैसे मैं आपको बताऊं वोकैब है, इसको रिवाइज करना है, तो ये है जैसे आपकी नोट्स या कोई भी बुक है, कुछ कुछ भी है, इसके सबसे पहले आपने ऐसे रीडिंग किया। रीडिंग करते टाइम आप हाईलाइट करो, चाहे पेन से करो, पेंसिल से करो, हाईलाइटर से करो, कि ये ये वर्ड हैं जो मुझे दिक्कत कर रहे हैं। अब उसके बाद क्या करो, उन वर्ड को जो आपको प्रॉब्लम करे उनको फिर से लिखो, फिर से आप लिखो उनको, फिर से आप लिखो। उसके बाद फिर देखो इसमें अभी क्या हो गया, कुछ वर्ड शायद याद हो जाएं, कुछ नहीं याद होंगे, उनको फिर से लिखो। मतलब जब मल्टीपल टाइम आप लिखोगे, बोल बोल के रिवाइज करोगे तो अपने आप रिवीजन होगा। रिवीजन करने का ये बेस्ट तरीका है। बाकी प्रैक्टिस करने के लिए सेक्शनल मॉक है। मैं देख रहा हूँ जैसे मैथ मेरी नहीं सही हो रही है, तो मैथ के जैसे प्री के जितने भी अभी तक आए हुए क्वेश्चन है, सेट वाइज पच्चीस क्वेश्चन है, आप पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन के सेट लगाओ। एक टाइम ऐसा आएगा, अभी बहुत टाइम है, आप एक चीज़ समझिए तीन चार महीने हैं, आप इन सब चीज़ों पे अगर फोकस करोगे तो आप डेफिनेटली क्रैक कर लोगे।
तो अब हम अपने टाइमलाइन को अगर देखें तो हम यहाँ से ये बोल सकते हैं कि हमें मॉक जो है, मॉक तो देना ही देना है, मतलब एक मॉक प्री का या एक या दो भी आप दे सकते हो, एक या दो मॉक आप डेली देना है। तो ये तो आप ऐड कर लो, मतलब प्लानिंग में अपने एक ऐड कर लो कि मॉक तो देना ही देना है। अब एक चीज़ और बात करते, बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइपिंग। ये मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि अभी जब से पैटर्न चेंज हुआ है, इसके बिना क्या है कुछ होने वाला नहीं है। अगर आपकी टाइपिंग सही नहीं है तो आप कुछ नहीं कर सकते, कोई भी पोस्ट मिलने वाली नहीं है। ये मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मेरे इस बार 22 में मतलब मेरे दोस्त कुछ रहे जिनके 300 प्लस मार्क्स हैं और वो टाइपिंग और कंप्यूटर में फेल हैं। सोचो इनको एक अच्छी जॉब मिल सकती थी 4600 ग्रेड पे की और ये फेल हैं। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि टाइपिंग लास्ट टाइम भी नहीं होती है। बहुत सारे लोग होंगे जिनकी टाइपिंग अच्छी होगी, पर बहुत सारे लोग होंगे जिनकी टाइपिंग सही नहीं होगी। मैं बात कर रहा हूँ लेवल की, आप अपना लेवल चेक करो कि टाइपिंग का लेवल अभी है क्या, मतलब कितने की स्ट्रोक अभी आप 15 मिनट में कर पा रहे हो। अगर आप शायद हो सकता है हज़ार की स्ट्रोक ही कर पा रहे हो, तो आपको सबसे पहले अभी सब कुछ छोड़ के टाइपिंग ही करना चाहिए। मतलब कम से कम दिन में 15-20 मिनट तो दे सकते हो। तीन महीने अभी एक बार अगर आपकी टाइपिंग मतलब ये की स्ट्रोक 2000 या मैं कह रहा हूँ 2000 के 1800 भी पहुँच गए, उसके बाद आप छोड़ दो, फिर मेंस के टाइम हम कर लेंगे, ठीक है। लेकिन अभी ये ज़रूरी है क्योंकि टाइपिंग के बिना तो कुछ होना ही नहीं। तो ये भी आप ऐड करके चलो, मतलब टाइपिंग क्या है, मॉक और टाइपिंग, ये तो आपकी प्लानिंग में होना ही चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं कि यार ये सब हमें जब पता चल जाएगा कि मॉक कैसे देना है, क्या किस मंथ में प्लानिंग हम सब कर लेंगे, तो बात आती है डेली शेड्यूल की। मतलब डेली शेड्यूल तैयारी में क्यों होना चाहिए, क्यों इम्पोर्टेंट है। मतलब मैं अपनी बात करूँ तो कोई भी ऐसा दिन नहीं हुआ होगा जब मैंने डेली शेड्यूल ना बनाया हो। हो सकता है डेली शेड्यूल फॉलो हो ना फॉलो हो, क्योंकि कभी कभी मेंस के टाइम ऐसा होता था दो दो दिन जीएस ही पढ़ रहा है, तो ये हो सकता है कि आप फॉलो ना कर पाओ, लेकिन बनाना बहुत ज़रूरी है। अगर मेजर मतलब नॉर्मल बात करो तो आपके पास चौबीस आवर होते हैं, तो अगर एट आवर हम मैक्सिमम स्लीप हटा दे तो सिक्सटीन आवर बचते हैं। मतलब मैं ये कह रहा हूँ आपको ज़्यादा नहीं, केवल eight to ten hour quality study करनी है। एट टू टेन आवर अगर आप क्वालिटी स्टडी का मतलब है कि फोकस होके पढ़ पा रहे उतना ही ज़रूरी है, बस आठ घंटे बहुत ज़्यादा है। मतलब उसको कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है आपके, देखो चार सब्जेक्ट हैं, इंग्लिश, रीजनिंग, मैथ, जीएस। अभी क्या है, चारों ही मेंस में आने हैं, तो ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना, सबको टाइम देना है, सभी का रोल है आपके फाइनल मार्क्स में।
इनको जब आप टाइम दोगे, मतलब मैं कह रहा हूँ कि वो आपको डिपेंड करेगा कि आपका सब्जेक्ट कौन सा स्ट्रांग है, कौन सा नहीं है, किसमें आपको प्रॉब्लम आ रही, पता कैसे चलेगा, ये मॉक से पता चलेगा। तो जैसे क्या है, इंग्लिश है, मैं कह रहा हूँ टेन आवर अगर पाँच सेगमेंट है तो हम दो दो आवर सबको दे सकते हैं, मतलब दो आवर मैथ रीजनिंग, दो आवर सबको इंग्लिश, दो आवर जीएस और दो आवर मॉक, क्योंकि मॉक दोगे, एनालाइज करोगे, उसका नोट्स बनाओगे तो इतना ही टाइम आपको लग जाएगा। अब लेकिन हो सकता है जैसे मेरी मैथ मान लो स्ट्रांग है तो मैं मैथ में कम टाइम दूंगा या दो दिन में एक बार पढ़ लिया एक घंटे, और उसका टाइम यूटिलाइज करूंगा रीजनिंग में, ठीक है। क्योंकि अभी अगर मेंस भी देखा जाए तो रीजनिंग टफ थी मैथ से ज़्यादा, तो रीजनिंग को ऐसे हल्के में नहीं ले सकते, ठीक है, उसको भी पढ़ना पड़ेगा। तो ये आप डेली का डेली बना के चलो, और उसको भी ऐसे बनाना है, मतलब उसको डिटेल में बनाना है कि जैसे आज हमें क्या पढ़ना है, इंग्लिश में मुझे लिखना है कि वो कैप करना है, सिनोनिम करना है, ये दो घंटे करना है, टाइमिंग आप लिखो कि इस इतने बजे से इतने बजे तक, क्योंकि इसका रीजन आप समझो। जैसे मैंने ये लिख लिया एक बार सुबह सुबह, और मैथ में मान लो मैंने सी आई करना है, और जीएस में मान लो हमें करंट अफेयर करना है। एक बार जब आप ये लिख लेते हो तो आपके दिमाग में एक इमेज बन जाती है, और माइंड आप हमेशा देखते होगे कि माइंड हमारा इमेजेस में ही सोचता है। तो जब एक बार इमेज किसी चीज़ की बन जाती है तो आप वो भूलते नहीं हो, तो पूरे दिन के लिए आपको ये एक पैटर्न पता होता है कि हाँ ऐसे ऐसे पढ़ना है, इतने टाइम ये पढ़ना है, तो उससे एक आसानी होती माइंड को भी। रिवीजन प्रैक्टिस की हम लोग बात कर ही चुके हैं कि रिवीजन प्रैक्टिस, प्रैक्टिस का बेस्ट तरीका है सेक्शनल मॉक दो, मॉक दो, फुल लेंथ मॉक दो। और सेक्शनल मॉक किनका देना है, जो देख रहे हो कि आपके जिन सेक्शन में प्रॉब्लम आ रही है। रिवीजन करना है, लिख लिख के अपने नोट्स बनाने हैं और उसको लिख लिख के ही करना है, क्योंकि उससे क्या होगा कि आपको कम टाइम में एक तो पहली बात इंटरेस्टिंग लगेगा और कम टाइम में ज़्यादा आउटपुट आपको मिलेगा, ठीक है। और अब सबसे ज़रूरी बात करते हैं मेंस is main, मतलब इसका क्या मतलब है। अभी आप देखो पहले क्या था कि प्री भी, मतलब आप समझो प्री भी मार्क्स ऐड होते थे अभी तक, जब 22 के पहले तक, और उसके मार्क्स ऐड होते थे। और मेंस क्या था कि मतलब आप देखो कि टीयर थ्री भी होता था। अभी क्या है, मेंस की जो आपकी डेट होगी एक दिन, वो दिन डिसाइड करेगा कि आपको कौन सी पोस्ट मिलनी है, आपका सिलेक्शन होना है या नहीं होना है, हर चीज़ डिसाइड होने वाली उस एक दिन से। प्री है क्वालिफाइंग। मेंस में क्या क्या है आप सोचो, मेंस का जो पेपर है प्री के ही जैसा है, पर केवल क्वेश्चन में इधर उधर है। मतलब उसमें जैसे प्री में आपको पता है कि सब्जेक्ट तो सबके सेम है, मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश और जीएस, पर प्री में क्या था कि यहाँ 25-25 क्वेश्चन थे, सफल कर सकते थे, मतलब हम किसी भी सेक्शन से किसी सेक्शन जा सकते हैं। अभी क्या किया कि मेंस में इसको एक सेक्शन में कर दिया 30-30 क्वेश्चन, और इंग्लिश और जीएस इसमें 45 क्वेश्चन और इसमें 25 क्वेश्चन। तो ये एक सेगमेंट है आपका, मतलब मेन जो आप बोलोगे जिस पे आपकी कट ऑफ डिसाइड होनी, पोस्ट डिसाइड होनी। तो और दूसरी चीज आपकी क्या है, कंप्यूटर, ठीक है, और टाइपिंग। तो ये चीज समझो, ठीक है आप। तो एक बार आप ये कर लोगे, अभी हमें पता है टाइपिंग भी हमारे दिमाग में, कंप्यूटर सेक्शन करना है और ये वाला सेगमेंट, ठीक है। तो आप ये चीज मतलब समझ गए होगे अभी तक कि कैसे प्लानिंग करनी, कैसे पढ़ना है, ठीक है। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में और वहां हम देखेंगे कि सब्जेक्ट वाइज हमारी क्या अप्रोच रहनी चाहिए। Okay, bye, take care.